शरीर चाहे कितना भी थका हुआ हो, बस इन चीजों का करे सेवन, थकान हो जाएगी मिनटों में फुर। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको कुछ ऐसे खाद्य व पेय पदार्थों के बारे में बताएंगे जिनके सेवन से आपके शरीर की थकान मिनटों में फुर हो जाएगी और आपके शरीर में नई ऊर्जा व शक्ति का संचार होगा। कई बार ऐसा होता है कि शरीर बहुत ही ज्यादा थक जाता है, शरीर में चलने फिरने, काम करने की ताकत ही नहीं बचती और विशेषकर हाथ पैर व टांगे तो बिल्कुल जवाब ही दे जाती हैं। सिर भी बहुत ही ज्यादा भारी हो जाता है। ऐसा तभी होता है जब हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। हमारे शरीर को सही तरह से विटामिन व अन्य मिनरल्स नहीं मिल पाते जो शरीर को ऊर्जावान और ताकतवर बनाए रखने के लिए जरूरी होते हैं। रोजमर्रा के बिजी शेड्यूल के चलते हम अपने खान पान पर ध्यान नहीं दे पाते और थोड़ा सा काम करने के बाद ही हमें थकान महसूस होने लगती है। इसलिए दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसी चीजों के बारे में बताएंगे जिनके सेवन से आप अपने शरीर की थकान को दूर कर सकते हैं और इनके सेवन से आपका शरीर हष्ट पुष्ट और ताकतवर बनेगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं उनके बारे में। नींबू का शरबत। नींबू का शरबत शरीर की थकान को दूर करके नई ऊर्जा व शक्ति प्रदान करता है। ये केवल गर्मी में पीने वाला शरबत ही नहीं बल्कि विटामिन सी से भरपूर तुरंत शक्ति देने वाला पेय पदार्थ भी है। इसमें नमक और ग्लूकोज होता है जो शरीर को पूरी तरह से हाइड्रेट रखने में मदद करता है। गर्मी में शरीर से पसीने के रूप में जो मिनरल्स बाहर निकल जाते हैं, ये नींबू का शरबत उनकी पूर्ति करता है और आपके शरीर को नई ताकत देता है, जिससे कि आपको थकान नहीं होती। इसलिए दोस्तों, आप नींबू के शरबत का सेवन जरूर करें। दही। शरीर को नई ताकत देने और थकावट को दूर करने में दही बहुत बढ़िया होती है। इसमें कैल्शियम की मात्रा दूध की अपेक्षा अठारह गुना ज्यादा पाई जाती है। दही में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट भी भरपूर मात्रा में होता है जो कि थकान को दूर करने में मदद करता है। इसलिए जब भी आपको थकावट लगे और आपको चुस्ती फुर्ती चाहिए तो आप दही का सेवन कर सकते हैं। याद रहे कि दही ज्यादा मलाई वाली और खट्टी नहीं होनी चाहिए। शहद। शहद में पाए जाने वाले पोषक तत्व शरीर की थकान को दूर करने में बहुत फायदेमंद होते हैं। अगर आपको थकान बहुत जल्दी हो जाती है तो आप एक गिलास गुनगुने दूध में एक चम्मच शहद मिलाकर रोजाना पिएं। ऐसा लगातार करने से शरीर सुडौल व बलशाली बनता है और मांसपेशियों को ताकत मिलती है। साथ ही शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाती है और आपके शरीर को नई ताकत मिलती है, जिससे कि आपको थकान नहीं होती। खजूर। खजूर में पाए जाने वाले तत्व शरीर की थकान को दूर करके नई स्फूर्ति व शक्ति प्रदान करते हैं। ये शरीर को तुरंत ताकत देते हैं। खजूर की तासीर गर्म होती है इसलिए इसका सेवन सर्दियों के मौसम में ज्यादा किया जाता है। लेकिन अगर आपको थकावट बहुत ज्यादा महसूस हो रही है तो आप दो से तीन खजूर को धोकर इसे दांतों से अच्छे से चबाएं। इससे शरीर को तुरंत ताकत मिलेगी, आपका शरीर हष्ट व पुष्ट बनेगा और आपकी हड्डियां भी मजबूत बनेंगी। ग्रीन टी शरीर को ताकत देने व थकान को दूर करने में ग्रीन टी बहुत लाभकारी मानी जाती है। ग्रीन टी में अन्य चाय व कॉफी के मुकाबले बहुत ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। इसको पीने से शरीर की थकान दूर होती है और शरीर को नई ताकत मिलती है। इसलिए जिन लोगों को बहुत जल्दी थकान हो जाती है उन्हें चाय व कॉफी के स्थान पर ग्रीन टी का इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे पेय व खाद्य पदार्थ जिनसे आपकी थकान बहुत जल्दी दूर हो जाएगी, आपके शरीर में नई स्फूर्ति व ताकत भर जाएगी और इनके सेवन से आपके शरीर के अंदर एनर्जी भी दोगुना हो जाएगी, आपकी इम्यून पावर भी बढ़कर दोगुना हो जाएगी। इसलिए दोस्तों, आप इनको अपने आहार में शामिल जरूर करें। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन समय से आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।